नोटबंदी के फैसले के बाद अब केंद्र सरकार की नजर बेनामी संपत्तियों और महंगी प्रॉपर्टी पर है। कालेधन के खिलाफ इस कड़ी कार्रवाई के तहत देश के सभी प्रमुख शहरों के हाईवे के पास की जमीनों की जांच शुरू कर दी गई है। इसके अलावा देश के प्रमुख शहरों के वीआईपी इलाकों में मौजूद जायदादों की जांच भी की जा रही है। साथ ही प्रमुख औद्योगिक प्लांटों और कमर्शियल फ्लैटों, दुकानों की भी जांच हो रही है। आपको बता दें कि काली कमाई करने वाले ज्यादातर लोग अपने धन का निवेश प्रॉपर्टी में करते हैं और इसको देखते हुए अब जांच एजेंसियां ये पता लगा रही हैं कि ये दुकानें, प्लॉट, बड़े बंगले और औद्योगिक प्लॉट किनके नाम पर है। इसके लिए सरकार ने तमाम विभागों से सरकारी जमीनों का भी ब्यौरा मांगा है। आयकर विभाग और अन्य विभागों की मदद से इन सब प्रॉपर्टीज का वेरिफिकेशन किया जा रहा है। दो सौ से ज्यादा टीमें इन जगहों का सत्यापन कर रही हैं। तथ्य जुटाने के बाद मामले में दोषी पाए जाने वाले व्यक्ति पर बेनामी ट्रांजैक्शन एक्ट 2016 के तहत कार्रवाई होगी। ये एक्ट एक नवंबर से लागू किया जा चुका है और इसके तहत बेनामी संपत्ति जब्त की जा सकती है और सात साल की सजा का प्रावधान भी है। तो काले धन पर अंकुश लगाने के लिए सरकार एक के बाद एक बड़े कदम उठा रही है, लेकिन यहाँ आपको बता दें कि बेनामी संपत्ति रखने वालों की इस लिस्ट में कई बड़े नेताओं के नाम भी शामिल हैं। ऐसे में क्या सरकार निष्पक्षता से इन धन कुबेरों के खिलाफ कार्रवाई कर पाएगी? ये एक बड़ा सवाल है। देखते रहिए DB Live.